नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। आज हम विवाहित महिलाओं को कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जो उनके लिए जानना बेहद जरूरी है। एक विवाहित स्त्री के जीवन में ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं जो वो किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहती। दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जो एक विवाहित स्त्री को कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करनी चाहिए, फिर भले ही घर की कोई महिला सदस्य ही क्यों ना हो, पर सुहागन महिलाओं को कभी भी ये चीजें किसी को नहीं देनी चाहिए। सबसे पहला है सिंदूर, जिसे एक सुहागन के कर्तव्य और प्यार की बड़ी निशानी माना जाता है। सिंदूर सुहागन स्त्री के जीवन में बहुत ही महत्व रखता है, क्योंकि यही उसके सुहागन होने की पहचान होती है। कहा जाता है कि स्त्री को अपना सिंदूर कभी भी किसी के साथ साझा नहीं करना चाहिए, इससे पति का प्यार कम होता है। बता दें कि जिस सिंदूर दाने से आप सिंदूर लगाती हैं, उसे हमेशा अपने पास ही संभाल कर रखें। इसके अलावा जब भी सिंदूर लगाएं, अकेले में ही लगाएं और सर पर पल्ला रखकर लगाएं। इसके बाद आपको अपना साज श्रृंगार भी अकेले ही करना चाहिए, सबके सामने या सबको दिखाकर साज श्रृंगार नहीं करना चाहिए। वहीं दोस्तों, महिलाएं शादी के बाद पैर में बिछिया पहनती हैं, जिसे बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन यदि आपका पहना हुआ बिछिया किसी को पसंद आ जाए, जैसे कि आपकी ननंद, देवरानी, जेठानी या घर की किसी दूसरी महिला को यह पसंद आ जाए, तो भूलकर भी उन्हें यह नहीं देना चाहिए। वहीं दोस्तों, सुहागन स्त्री को अपने हाथ में पहनी हुई चूड़ियां भी कभी किसी को नहीं देनी चाहिए। ऐसे में अगर किसी को आपकी चूड़ियां पसंद आ जाएं, तो आप उसे दूसरी खरीद कर दे दें, मगर हाथ से निकालकर कभी नहीं देनी है। तो दोस्तों, ये थी खास चीजें जिन्हें भूलकर भी सुहागन स्त्री को कभी किसी दूसरे को नहीं देना चाहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।